तो दोस्तों ये एक fan regulator, इसको आप कैसे नहीं जानते होंगे। इसकी आप डेली मुंडी यूं यूं करके दोस्तों फैन की स्पीड को रेगुलेट करते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा, फैन के अलावा आप इसको कहीं और यूज क्यों नहीं करते हो? मतलब आप इससे इतनी ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी सेव कर सकते हैं, मैं आपको बता नहीं सकता। तो मैं आपको बताऊंगा कि आप इससे और क्या-क्या काम करवा सकते हैं, कैसे आप इलेक्ट्रिसिटी सेव कर सकते हैं, इसको और कहां-कहां हम यूज कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो इसी टॉपिक पर होने वाली है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम गवाए।
So this video is sponsored by Altium dot com. यहाँ पे आप लोग किसी भी टाइप का स्कैमिंग बना सकते हैं, PCB design कर सकते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा software है जो इजी टू यूज है और इस software पर आप गर्बर फाइल, बूम फाइल कुछ भी डिजाइन कर सकते हैं। Altium is now included with Altium 365 in one licence. Altium 365 software के अंदर आप वर्ल्ड वाइड कहीं पर भी अपने प्रोजेक्ट को वेब पर शेयर कर सकते हैं और उसका फीडबैक हैंड टू हैंड ले सकते हैं। और इतना ही नहीं, ऑक्टोपार्ट, यहाँ पर आपको हर एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट मिल जाएगा जो कि बहुत ही ज्यादा हाई क्वालिटी में होगा। यहाँ से आप उसे खरीद कर अपने प्रोजेक्ट्स में यूज कर सकते हैं। तो इस software के ट्रायल को यूज करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स पर क्लिक करें।
तो दोस्तों ये है हमारा मेन बोर्ड बिजली का, जिसे हमें ओपन कर लेना है। तो मैं फटाफट से इसको ओपन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ आपको करना क्या है। सो ये ओपन हो चुका है दोस्तों, आप देख सकते हैं इसके अंदर वायरिंग बहुत ही सारी होंगी। बहुत ही दोस्तों आपको देखकर ये काम करना है, जल्दबाजी नहीं करनी है बिल्कुल भी। तो ये मैं आपको बता देता हूँ, ये है हमारी लाइट का, जो पूरे स्टूडियो में रूम में लाइट लगी हुई है, ये देखो आप, ये लाइट का है। तो इस बटन के अंदर दो टर्मिनल है, ये जो fan regulator है, एक वायर स्विच के अंदर और एक वायर जो डायरेक्ट लाइट के अंदर जा रहा है। बस सिंपली आपको इतना करना है। तो इसके लिए हमें ये वाला एक खोलना होगा बटन। सो गाइज ये जो बोर्ड है बिजली का हमारा, इसके अंदर बहुत सारी वायरिंग फैली हुई है। तो मैं आपको भी रिकमेंड यही करूंगा कि आपकी जो मेन वायरिंग है ना, उसको आप कट कर देना, ये जो बोर्ड के अंदर आ रही हो पहले। भाई बिल्कुल अपनी सेफ्टी से काम करो, कोई भगने की जल्दी नहीं है। ये हमारा बिल्कुल स्विच अलग हो चुका है। अब हमें यहाँ पर fan regulator लेना है। ये देखिए, सिंपली आपको कुछ नहीं करना, बस यहाँ पर तो जो पेज निकाले थे वो वापस से लगा देने हैं। और ये इस टाइप से यहाँ पर लग गया है, ये लीजिए। तो दोस्तों ये हमारी मेन इलेक्ट्रिसिटी के दो वायर्स, एक ब्लैक और एक रेड। ब्लैक वाला दोस्तों यहाँ पर डायरेक्ट जा रहा है और ये जो दूसरा वाला ब्लैक है ये हमारी लाइट का वायर है, तो इसमें ये डायरेक्ट जा रहा है। और दूसरा जो लाइट का वायर है वो है ये, ये आप देख सकते हैं। तो इसको हमें क्या करना है दोस्तों, इसको हमें यहाँ से डिस्कनेक्ट कर देना है। ये हमारी लाइट का वायर है, जो इस स्विच के अंदर जा रहा है। तो अभी हमें क्या करना होगा, ये जो fan regulator का वायर है इसको इस वायर के साथ, लाइट के वायर के साथ कनेक्ट कर देना है और इसको हम अभी टेपिंग भी कर देंगे ताकि करंट वरंट का भी खतरा है, शॉर्ट सर्किट का भी खतरा खत्म हो जाए। तो ये आप देख सकते हैं, इसको मैंने कनेक्ट कर दिया है। अभी ये वाला जो वायर है दोस्तों, ये वाला रेड वाला, इसको किसके साथ कनेक्ट करना रहेगा? देखो दोस्तों, सिंपल कनेक्शन है, कोई ज्यादा डरने वाली बात नहीं है। ये जो हमने लाइट का वायर यहाँ से निकाला था, इसके अंदर सिंपली हम फिर से इसके अंदर इसे कनेक्ट कर देते हैं, जो हमारा fan regulator का वायर है। तो ये हम इसमें लगा देते हैं और इसको कस देते हैं। तो आप देखिए दोस्तों, जो fan regulator के दोनों वायर्स थे, एक तो लाइट में डायरेक्ट चले गया, एक स्विच के अंदर चले गया। अब ये वाला जो हमारा मेन इलेक्ट्रिसिटी का रेड वाला वायर था, उसको हमें सिंपली इसके साथ में कनेक्ट कर देना है। ये वाला जो वायर है नीचे वाला स्विच के, तो इसको भी हम जल्दी से फटाफट से कनेक्ट कर देते हैं। तो अभी दोस्तों क्या होगा, स्विच भी हमारा काम करेगा इलेक्ट्रिसिटी उस लाइट के लिए, और fan regulator से हम अपने स्टूडियो की लाइट को डिम वगैरह कर सकते हैं। तो ये हमने टेपिंग कर दी है और वापसी से हम इसे पैक भी कर देते हैं फटाफट से। सो गाइज, यहाँ पर मैंने इस fan regulator को इस लाइट के साथ कनेक्ट कर दिया, अपने पूरे रूम की जो लाइट है दोस्तों उसके साथ फिट कर दिया है। और आप देख सकते हो जैसे जैसे मैं इसका डायल घुमाऊंगा वैसे ही दोस्तों यहाँ पर लाइट जो है मंदी तेज होने लग जाएगी। मतलब जितनी आपको यूज में चाहिए। आप क्या होता है दोस्तों, एक रूम के अंदर तीन चार बल्ब लगाते हो, मतलब कम लाइट के लिए, ज्यादा लाइट के लिए आप तीन चार लाइटें लगाते हो, ताकि अगर आपको नाइट में जलानी है तो नाइट के लिए एक अलग लाइट, और दिन में जलानी है तो दिन के लिए एक अलग लाइट, और रात के लिए एक अलग लाइट। तो ये तीनों चारों लाइट का काम करने वाला है। तो अभी मैं दिखाता हूँ व्यू आपको। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस रूम के अंदर 100 वाट की लाइटिंग का सेटअप है और इस टाइम ये जो लाइटिंग है सबसे कम उस पर जल रही है। Fan regulator को बिल्कुल मैंने डाउन कर दिया है, ये आप देख सकते हो। अब ये बंद हो चुका है और अब ये चालू हो चुका है। तो दोस्तों इस टाइप से 100 वाट की लाइटिंग का सेटअप है। अगर एक लाइट आपके रूम में लगी हुई है, मान लो 20 वाट की लाइट आपके रूम में लगी हुई है, तो आपको इतना ज्यादा बेनिफिट होगा उससे। उससे आप दोस्तों तीन चार जो आप यूज करते हैं ना, तीन चार लाइटिंग के रात के लिए अलग, दिन के लिए अलग और, और इवनिंग के लिए अलग, तो उसको आपको लगाने की जरूरत नहीं है। एक ही लाइट आपकी सारी चीजों में काम कर जाएगी। देखो दोस्तों जैसे जैसे मैं इसकी लाइटिंग को तेज करूंगा, यहाँ पर आप उजाला देखिए तेज होता जा रहा है, और जैसे जैसे मैं कम करूंगा वैसे वैसे इसकी इंटेंसिटी आप देख सकते हैं कम हो गई है। यहाँ पर लाइटिंग बिल्कुल ही कम हो गई है। तो अगर ये तो 100 वाट की लाइटिंग का सेटअप है, अगर आप कम लाइटिंग की सेटअप का यूज करते हैं जैसे 20 वाट, उसमें आपको डेफिनेटली बहुत तगड़ा फर्क देखने को मिलेगा। इलेक्ट्रिसिटी भी आपकी काफी सेव होगी। ये देखो दोस्तों अभी ये 100 वाट से 50 वाट पर आ चुकी है और ये 100 वाट, तो फर्क तो है डेफिनेटली, लेकिन इतना ज्यादा नहीं है क्योंकि यह 100 वाट की लाइटिंग का सेटअप है। अगर 20 वाट की एलईडी का आप यूज करोगे तो डेफिनेटली आपको सारी चीजों का देखने को मिलेगा। ना आपको इवनिंग में कोई अलग लाइट यूज करनी पड़ेगी, ना आपको नाइट में जो नाइट बल्ब आप यूज करते हो 15 वाट का, वो भी आपको यूज करने की जरूरत नहीं है। सिंपली आप इसको घुमाइए और इसकी लाइटिंग को कम कर लीजिए।
तो इस टाइप से ये काम करेगा। दोस्तों I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसी वीडियो देखने के लिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें।